फ्रेंड्स, अभी टमाटर का सीज़न है और मार्केट में बहुत ही अच्छे टमाटर मिल रहे हैं, इसीलिए आज मैं लेके आई हूँ टमाटर की मीठी चटनी की रेसिपी जो सबको बहुत पसंद आएगी। आप इसे डेली के खाने में या फिर किसी ओकेज़न में भी बना सकते हैं। सिर्फ 10 मिनट में बन के तैयार हो जाती है और बच्चे तो इसके फ़ैन हैं। तो फिर आइए बिना देर किए टमाटर की मीठी चटनी बनाना शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं बबली, आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं अपने चैनल babli pandey kitchen में।
अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो PLEASE SUSBSCRIBE करें, वीडियोस को लाइक करें और बेल आइकन भी दबाएं, जिससे कि मेरे वीडियो के सारे नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। टमाटर की मीठी चटनी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 500 ग्राम फ्रेश टमाटर लिया है पका हुआ, और ये देसी टमाटर है जो कि आजकल सीजन में है, तो चटनी इसका अच्छा बनता है। यही टमाटर आप लीजिएगा ढूंढ के, और इसे पहले धो लेंगे, उसके बाद हम इसे रफली काट लेंगे। तो बहुत बारीक काटने की ज़रूरत नहीं है, बस साइड्स को अलग करिए और ऐसे रफली काट लीजिए। फ्रेंड्स, मेरे चैनल में पहले भी बहुत अलग-अलग तरह की टमाटर की चटनी और टमाटर के अचार की रेसिपी है जिसे आप पूरे साल स्टोर कर सकते हैं। तो अभी टमाटर सीजन में अच्छा मिल रहा है, आप बना के स्टोर कर लीजिए। और यहाँ पे देखिए मैंने टमाटर को काट लिया है इस तरीके से। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। मैंने यहाँ पे एक पैन लिया है और इसमें हम डालेंगे वन टेबल स्पून कुकिंग ऑयल। मैं मस्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि चटनी में बहुत अच्छा इसका टेस्ट आता है, लेकिन ऑप्शनल है, आप दूसरा भी ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे ही थोड़ा सा गर्म हो जाता है इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून जीरा, हाफ टी स्पून सौंफ, वन फोर टी स्पून काला जीरा मैंने लिया है, इसे कलौंजी भी बोलते हैं या मंगरेल भी बोलते हैं, वन फोर टी स्पून अजवाइन, वन फोर टी स्पून मेथी दाना। और ये पांचों मसालों को मिला के पांच फोरन कहते हैं और चटनी में बहुत अच्छा इसका टेस्ट आता है जब पांचों मिल जाता है। एक तेज़पत्ता डालेंगे और सूखा लाल मिर्च मैंने दो लिया है, बीच से कट करके डालेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग मिर्ची कम ज़्यादा भी कर सकते हैं आप। दो चुटकी के बराबर डालेंगे हींग, इससे बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा। और बस ध्यान ये देना है कि मसाले बिल्कुल भी जले ना, लेकिन हल्का सा कलर चेंज हो जाए और अच्छी सी खुशबू आने लगे, तो इसे हम मिक्स कर लेंगे ऐसे। देखिए कुछ सेकंड के बाद ही इसका कलर चेंज हो गया है, लेकिन बिल्कुल भी जलाना नहीं है, इस चीज़ का ध्यान देना पड़ेगा हमें। और जैसे ही ये खुशबू आने लगे इसमें हम कटा हुआ टमाटर ऐड करके तुरंत मिलाएंगे ऐसे। और टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए इसके लिए हम नमक डालेंगे वन टीस्पून। टमाटर में नमक डालते ही बहुत अच्छे से ये सॉफ्ट हो जाता है, इसे भी हम एक बार मिला लेंगे।
और मिलाने के बाद कुछ देर के लिए हम कवर करके फ्लेम को मीडियम कर देंगे और पाँच मिनट ऐसे पकने देंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पे पाँच मिनट हो गए हैं। एक बार हम इसे चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे नमक मैंने डाला था, इसके वजह से बहुत अच्छे से टमाटर पक जाता है। तो स्पैचुला से अच्छे से मैश करते हुए हम चलाएंगे, जिससे कि सारे चंक्स जो है अच्छे से मिक्सअप हो जाए। और क्योंकि मीठा डालने के बाद चटनी अच्छे से पकता नहीं है, तो नमक डालने के बाद ही आपको अच्छे से कवर करके मैश करके चला लेना है। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ काश्मीरी लाल मिर्च हाफ टी स्पून, इससे बहुत अच्छा कलर आएगा और थोड़ा सा तीखापन आएगा। दो चुटकी के बराबर हल्दी पाउडर डालेंगे, ये ऑप्शनल है, लेकिन हमारे यहाँ हर रेसिपी में सूप के लिए थोड़ा सा हल्दी डाला जाता है, इसलिए मैं डाल रही हूँ। ज़्यादा नहीं डालिएगा, नहीं तो कलर चेंज हो जाएगा। इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल भी चंक्स नहीं है, अच्छे से एकदम मैश हो चुका है। तो बस अब इस स्टेज पर हम इसमें मीठे के लिए चीनी या फिर गुड़ डालेंगे। तो मैंने लिया है एक कप चीनी, 250 ग्राम वेट में है ये। आप चाहें तो आधा गुड़ आधा चीनी मिला के भी डाल सकते हैं, या फिर अगर गुड़ के साथ चटनी बनाना चाहते हैं तो चीनी की जगह पे गुड़ डाल दीजिए, क्वांटिटी वही रहेगा। और फ्लेम को मैंने बढ़ा दिया है क्योंकि चीनी डालने के साथ ही ये लिक्विड फॉर्म में होगा और इसे और भी ज़्यादा हमें गाढ़ा करके पकाना होगा। तो देखिए जैसे जैसे चीनी मेल्ट होता जाएगा ये और भी ज़्यादा पतला होगा और अच्छा सा कलर आता जाएगा। और ये देखिए जैसे सारा चीनी मेल्ट हो गया, बहुत अच्छा सा कलर आया है, जैसे कि हमने कोई कलर डाला हो। तो हमने कलर बिल्कुल भी नहीं डाला है, ये ओरिजिनल कलर है। और यहाँ पे टेस्ट को बढ़ाने के लिए पाँच से छः खजूर को मैंने बीज निकाल के ऐसे लंबे लंबे में कट कर लिया है, इसे डालेंगे, इससे चटनी का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। टू टेबल स्पून मैंने लिया है ग्रेटेड नारियल, ये सूखा नारियल है, इसे बारीक काट के भी आप डाल सकते हैं और इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है चटनी में। तो यहाँ पे हम मिला लेंगे। फ्रेंड्स ये चटनी बहुत ही इंस्टेंट बनने वाली है, सिर्फ आठ से दस मिनट में ये चटनी आप बना सकते हैं और बहुत टेस्टी लगता है। यहाँ पे मैं फिर से चार से पाँच मिनट के लिए इसे कवर कर रही हूँ। पाँच मिनट के बाद हम कवर हटा के एक बार चेक कर लेंगे और ये देखिए बहुत अच्छा सा कलर आया है और एक अलग सी साइन आ गई है। तो जब चटनी ट्रांसपेरेंट दिखने लगे तो समझ जाइए चटनी बन के तैयार है। और एक बार इसका टेक्सचर दिखाती हूँ मैं आपको। बहुत ज़्यादा हमें नहीं पकाना है, नहीं तो ये ठंडा होने के बाद और थिक हो जाएगी। ये लास्ट में मैं वन टेबल स्पून डाल रही हूँ किशमिश। किशमिश हम लास्ट में ही डालेंगे क्योंकि पहले डालने से ये बहुत सॉफ्ट सी हो जाती है और फूल जाती है, तो वो अच्छा नहीं लगता है खाने में। तो हमेशा किशमिश को लास्ट में डालिएगा। और इसका मैं टेक्सचर दिखाती हूँ आपको। ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम साइन सा टेक्सचर आ गया है और इसे इससे ज़्यादा हम नहीं पकाएंगे। चटनी बन के तैयार है। फ्लेम को ऑफ कर देंगे और ठंडा करने के बाद इसे हम रख सकते हैं किसी डब्बे में और फ्रिज के बाहर एक सप्ताह तक, और फ्रिज के अंदर रख के आप इसे पंद्रह से बीस दिन खा सकते हैं। ये चटनी सबको बहुत पसंद आएगी और ये खाने के स्वाद को बढ़ा देगी। तो फ्रेंड्स आप इस चटनी को इस सीज़न में ज़रूर बनाइएगा।
तो मैं सर्व करके दिखाती हूँ। और ये लीजिए फ्रेंड्स, टमाटर की बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार चटनी बनके तैयार है। और इसे आप रोटी, पराठे या फिर पूड़ी के साथ इंजॉय कर सकते हैं, आपको बहुत पसंद आएगा। और अगर आज का वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगे तो लाइक और शेयर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट्स करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, जिससे कि मुझे पता चले कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है। फिर से मिलेंगे नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।